bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के बिहार दौरे से bjp के नेता काफी उत्साहित हैं। जेपी नड्डा ने कई मंत्र भी दिए हैं bjp नेताओं को। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि bjp अब अपने कंधों पर किसी को नहीं बैठाएगी। हमारे साथ jdu के वरिष्ठ नेता हैं खालिद अनवर साहब। सर, bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष के दौरे से काफी उत्साहित हैं bjp के लोग। कई गुरु कई घंटों तक मैराथन बैठक हुई, कई गुरु मंत्र भी दिया bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने, क्या कहेंगे?
देखिए, एक बात समझिए, अभी जबकि कई स्टेट में इलेक्शन चल रहा है और bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार आ रहे हैं और बिहार आकर के यहाँ ये मीटिंग वो मीटिंग ये मीटिंग वो मीटिंग, इससे साफ पता लगता है कि भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल मायूस हो चुकी है, उम्मीद खो चुकी है हर जगह से और निराशा के हालत में जी रही है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को ये लग रहा है कि 2024 उनके लिए मुश्किल है और देश की जनता ने ये ठान लिया है कि भारतीय जनता पार्टी को अब हम लोग मौका देने वाले नहीं है, बहुत धोखा दे दिया। जहां तक कंधे की बात है, भारतीय जनता पार्टी ने हमारा हाथ पकड़ करके श्री nitish kumar जी की क्रेडिबिलिटी पे बिहार में बढ़ी आगे, वरना कोई पूछने वाला नहीं था। और हमने बिहार की तरक्की के लिए भारतीय जनता पार्टी के साथ कुछ दिनों के लिए हुकूमत बनाई, वो भी उस bjp के साथ जिसको लीड वाजपेयी जी कर रहे थे। अब जब ये लोग आ गए, नए लोग आ गए जिनकी नीतियां गलत, जो चाहते हैं देश की संपत्ति को अपने दोस्तों के बीच बांट दे, जो ये चाहते हैं कि किसान खत्म हो जाए, गरीब खत्म हो जाए, मजदूर खत्म हो जाए, अल्पसंख्यक खत्म हो जाए, दलित खत्म हो जाए, आरक्षण खत्म हो जाए, संविधान खत्म हो जाए, तो ऐसी पॉलिटिकल पार्टी का इस को, यानी इस तरह के पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत इस देश को नहीं है और इस देश की जनता को नहीं है। अब वो चाहे जो बयान दे, बिहार में जिस तरह से भी अब जोश बढ़ाने की कोशिश करे, लेकिन जमीन पर सच्चाई ये है कि भारतीय जनता पार्टी के लीडरों को बिहार के किसी जगह भी पैर रखने की जगह नहीं मिल रही।
bjp के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने साफ तौर पे कहा कि 24 में चालीसों सीट और 25 में bjp का सीएम होगा, इस पर तमाम लोग काम करें और कई गृह मंत्री भी दिए।
नहीं नहीं, अच्छा है, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, उनको पहले ये कोशिश करनी चाहिए कि जो सीटें हैं वो बच पाएंगी या नहीं बच पाएंगी, जिन प्रदेशों में उनकी सरकारें वहां वो रह पाएंगे या नहीं रह पाएंगे। अगर लोकतंत्र की हत्या करेंगे, संविधान को खत्म करेंगे, जुडिशियरी का मजाक उड़ाएंगे, इंस्टीट्यूशन को पॉलिटिकल फायदे के लिए और अपोजिशन को ऑपरेस करने के लिए, दबाने के लिए अगर इस्तेमाल करेंगे, तो उनको इस देश की जनता खदेड़ेगी और भागने की जगह नहीं मिलेगी। आपको पता है जो nitish kumar जी कह रहे थे कि 100 से कम सीटें आएंगी, आप देख लीजिएगा देश के हालात ऐसे बन रहे हैं कि ये अपोजिशन के रोल को निभाने के लिए भी इनके पास हैसियत नहीं रहेगी।
तो दूसरा सवाल है कि ये दरभंगा एम्स को लेकर लगातार फिर सियासत शुरू हो गई है। कल जेपी नड्डा ने ये भी कहा कि हम जब केंद्र में स्वास्थ्य मंत्री थे, हमने कई बार मुख्यमंत्री बिहार सरकार को पत्र भेजा, बिहार सरकार को कई बार कई बार उनसे हमने जमीन मांगी, लेकिन सरकार का रवैया जो है वो सकारात्मक नहीं दिखा।
देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी है और मैं आपको बताऊं कि जिस दिन हम लोग उनसे अलग हुए लाइन से, उस दिन से उन्होंने बिहार के ऊपर जुल्म करना शुरू किया। उससे पहले भी जीएसटी के पैसे रोके जा रहे थे, सारे बजट रोके जा रहे थे। ये सिर्फ एम्स का मामला नहीं है, यहाँ कम से कम दस बड़ी कंपनियां आने के लिए तैयार थी, प्रपोजल तैयार था। भारतीय जनता पार्टी के लीडरों ने फोन करके धमकाया उनको, हमारे पास एविडेंसेस हैं कि उनको धमकाया गया कि अगर बिहार में जाएंगे तो आपके खिलाफ ये करेंगे वो करेंगे। लोगों ने अपना बुरिया बिस्तर बांध दिया। पैसे इंडस्ट्रीज को आने नहीं दे रहे हैं, जो गवर्नमेंट की स्कीम है उसको लॉन्च नहीं होने दे रहे हैं, जो गवर्नमेंट मद में पैसे देने हैं वो देने को तैयार नहीं है। एम्स के लिए नीतीश कुमार जी ने ज़मीन दिया, आपको इतनी बड़ी ज़मीन दे दी, अब काम कराने में क्या है? आप बहाने ढूंढ रहे हैं ना। आप एयरपोर्ट बनाने को तैयार हैं, न ज़मीन, न एम्स बनाने को तैयार है, न जो एनएचए का पैसा, एनएचआई का पैसा है आपने सेंक्शन कर दिया उसको देने के लिए तैयार नहीं। जो बिहार सरकार कोलेब्रेशन में बहुत सारी सड़कें बन रही उसके पैसे छः साल से रोक रखे हैं, बीएडीपी का फंड रोक रखा है आपने। एक पैसा माने एक फंड लैंड करने के लिए होने देने के लिए तैयार नहीं है। और ये बिहार के लोग समझ रहे हैं कि आप जो सौतेला सलूक कर रहे हैं, जिस तरह बिहारियों को का हक मार करके आप चाहते हैं कि पश्चिम के कुछ प्रदेशों में जाके लगा दें, तो बिहार के लोग इसको माफ नहीं करेंगे और देश की कोई जनता इसको माफ नहीं करने वाला।
जातीय आधारित जो गन्ना का जो रिपोर्ट सार्वजनिक हुआ उसको लेकर bjp अब करेगी मुस्लिमों की आबादी बढ़ गई है और जल्द ही बिहार को जो है वो एक तरह से हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं होगा तो बहुत परेशानी में पड़ जाएंगे। तो
ये झूठ है, ये बिल्कुल गलत है, बेसलेस है। आप देखिए कि 2011 के सेंसस में मुसलमानों की आबादी क्या थी, 2001 के सेंसस में क्या आबादी थी। जो आबादी उस वक्त थी उससे एक पॉइंट भी आगे नहीं बढ़ा। जो 17.7 परसेंट उस वक्त था, आज भी 17.7 परसेंट है। ये उससे नहीं घबराए हुए, ये इस बात से घबरा गए हैं कि नीतीश कुमार ने पिछड़ा को आवाज दे दी, अति पिछड़ों को आवाज दे दी, दलितों को आवाज दे दी, अल्पसंख्यकों को आवाज दे दी और अगड़ों को रिजर्वेशन दे दिया नीतीश कुमार ने जुडिशरी में। ये घबरा गए, करें क्या? देखिए, आप अगर चाहते हैं कि आरक्षण को खत्म कर दिया जाए, संविधान को बदल दिया जाए, बाबा साहब अंबेडकर की बेइज्जती की जाए, महात्मा गांधी को न पूछा जाए, देश की जनता इसको बर्दाश्त नहीं करेगी। देश की जनता अपने पूर्वजों के साथ, अपनी डेमोक्रेसी के साथ, अपने संविधान के साथ खड़ी है और आपको खदेड़ के रख देगी।
बिल्कुल, JDU के वरिष्ठ नेता हैं, विधान पार्षद हैं खालिद अनवर साहब। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से bjp के नेताओं में घबराहट है, 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर घबराहट है, एक बार फिर तमाम विपक्ष एकजुट होकर केंद्र से केंद्र की मोदी सरकार को सत्ता से हटाने का काम करेगा। कैमरामैन श्याम के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।